नमस्कार, ek news24 देख रहे हैं आप और मैं हूं आपके साथ तान्या सिंह। क्या आप सोच सकते हैं कि बिहार में एक ऐसी सरकार बनेगी जिसमें निषाद समाज की अहम भूमिका होगी? यही दावा करते हुए वीआईपी चीफ मुकेश सहनी ने अपनी पार्टी के कार्यकर्ताओं को संबोधित किया और एक बड़ा संदेश दिया। उनके शब्दों ने न केवल कार्यकर्ताओं को प्रोत्साहित किया बल्कि पूरे निषाद समाज को एक नई दिशा देने का प्रयास किया है। सहनी ने कहा है कि एक दशक पहले शायद ही किसी ने निषाद समाज के बारे में सुना था, लेकिन आज वीआईपी पार्टी और निषाद विकास संघ के प्रयासों से निषाद समाज को न केवल पहचान मिली है बल्कि वे एक महत्वपूर्ण राजनीतिक शक्ति भी बन गए हैं। उन्होंने आगे बताया कि बड़ी लड़ाइयां एक दिन में नहीं जीती जाती, इसके लिए समय, मेहनत और संघर्ष की आवश्यकता होती है। आगामी विधानसभा चुनाव को ध्यान में रखते हुए सहनी राज्य के हर जिले में निषाद संकल्प यात्रा का नेतृत्व कर रहे हैं, जहां वे लोगों से मुलाकात कर अपनी पार्टी का संदेश फैला रहे हैं। कार्यकर्ताओं को संबोधित करते हुए उन्होंने बिहार के निषाद समाज के लोगों की स्थिति पर प्रकाश डाला। उन्होंने कहा कि आज निषाद समाज का कोई बेटा ऊंचे ओहदे तक नहीं पहुंच पा रहा है और इसका मुख्य कारण आरक्षण की कमी है। अगर निषाद समाज को आरक्षित मिला तो उनके बच्चे भी समाज के उच्च पदों पर होते। सहनी ने जातिगत जनगणना का हवाला देते हुए बताया कि निषाद बिहार की दूसरी सबसे बड़ी जाति है और अब समय आ गया है कि वे अपनी ताकत का उपयोग करें। सहनी का मानना है कि बाबा साहेब अंबेडकर ने जो अधिकार दिए हैं उनके सहारे निषाद समाज अब अपनी ताकत सरकारें बनाएंगे और गिरा सकते हैं। उनका संदेश स्पष्ट था, जिसके पास जनता का समर्थन है वही सत्ता में आएगा। इसके अलावा सहनी ने शिक्षा के महत्व पर जोर देते हुए कहा कि अगर निषाद समाज अपने बच्चों का भविष्य उज्जवल देखना चाहता है तो उन्हें शिक्षा में निवेश करना होगा। उन्होंने कार्यकर्ताओं से अपील की कि एक रोटी कम खाएं लेकिन बच्चों की पढ़ाई में किसी भी प्रकार की कोताही ना करें। आगे सहनी ने कहा कि जब तक निषाद समाज एकजुट नहीं होगा और अपनी शक्ति का प्रदर्शन नहीं करेगा तब तक सरकारें उनके साथ सौतेला व्यवहार करती रहेंगी। अंत में सहनी ने कार्यकर्ताओं को चेता दिया कि चंद पैसों के लालच में अपने मताधिकार का दुरुपयोग न करें। उन्होंने समाज के हर व्यक्ति से आग्रह किया कि वे अपनी आवाज को बुलंद करें और अपने वोट की कीमत को समझें। अपने बच्चों और समाज के भविष्य को बेहतर बनाने के लिए निषाद समाज को एकजुट होकर आगे आना होगा। अब सहनी और उनके कार्यकर्ताओं के सामने सबसे बड़ी चुनौती है कि वे निषाद समाज को इस संकल्प में कितनी मजबूती से साथ ला सकते हैं। क्या वे एकजुट होकर बिहार में अपनी राजनीतिक ताकत का प्रदर्शन कर सकेंगे या फिर वे राजनीतिक धारा में बह जाएंगे, समय ही बताएगा। लेकिन एक बात तो तय है कि बिहार में निषाद संकल्प यात्रा के इस उद्देश्य ने राजनीति के समीकरणों को जरूर बदल दिया है। तो फिलहाल के लिए बस इतना ही। ऐसी तमाम खबरों के लिए देखते रहिए news24। धन्यवाद।